नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत सोरेन सरकार ने विधानसभा में जीता विश्वास मत। Jharkhand में जारी राजनीतिक अस्थिरता के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अगुवाई वाली महागठबंधन की सरकार ने सोमवार को विधानसभा में विश्वास मत हासिल किया। विश्वास प्रस्ताव के पक्ष में अड़तालीस लोगों ने मतदान किया, जबकि इसके विरोध में एक भी वोट नहीं पड़ा। मत विभाजन से पहले भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगी दलों ने सदन से वॉकआउट किया। विपक्ष के वॉकआउट करने पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समेत कई विधायकों ने विरोधी दल पर तंजा कसा। भगोड़े जा रहे हैं, सदन छोड़कर भाग रहे हैं। स्पीकर रविंद्रनाथ महतो की ओर से ध्वनि मत से विश्वास प्रस्ताव पर मत विभाजन की कोशिश की गई, लेकिन सदस्यों की मांग पर मत विभाजन कराया गया। आसन की ओर से विधायकों को अपनी अपनी सीट पर खड़े होने के लिए कहा गया। विधायकों की संख्या की गिनती की गई। Jharkhand में मानसून सक्रिय है। रविवार को राज्य के कई इलाके में बारिश हुई। गिरिडीह के पालीगंज में सबसे अधिक करीब पैंसठ मिलीमीटर बारिश हुई। वहीं गुमला, बोकारो, धनबाद समेत कई जिलों में बारिश हुई। राजधानी में दोपहर बाद कई इलाके में मौसम का मिजाज बदला, कहीं कहीं हल्की बारिश भी हुई। मौसम केंद्र के अनुसार राजधानी में शाम तक तीन मिलीमीटर बारिश हुई थी। मौसम विभाग के अनुसार पाँच सितंबर को भी राज्य में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हुई। राजधानी में 10 सितंबर तक सामान्यतः बादल छाए रहेंगे। वहीं कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। इस दौरान अधिकतम तापमान 31 तथा न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस के बीच होगा। Jharkhand के बुढ़ा पहाड़ पर सुरक्षा बलों के ऑपरेशन के बाद बंकर छोड़ भागे नक्सली। Jharkhand के बुढ़ा पहाड़ में सुरक्षा बलों का ऑपरेशन जारी है। सोमवार को सुरक्षा बलों को ऑपरेशन के दौरान बड़ी सफलता हाथ लगी। जिला पुलिस सीआरपीएफ जगुआर के द्वारा चलाए जा रहे ऑपरेशन में सोमवार को दो बार नक्सलियों के साथ मुठभेड़ हुई और दोनों बार सुरक्षा बल नक्सलियों पर भारी पड़े, जिस कारण नक्सली अपना बंकर छोड़ भागने को मजबूर हुए। बंकर में नक्सलियों ने न सिर्फ आईडी को छुपा रखा था, बल्कि महीनों का राशन भी मौजूद था। बता दें, बुढ़ा पहाड़ को नक्सल मुक्त करने को लेकर लगातार अभियान चलाया जा रहा है। सुरक्षा बलों के द्वारा चलाए जा रहे इस ऑपरेशन में सोमवार को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पचास हजार शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। शिक्षक दिवस के अवसर पर सोमवार को स्वच्छ विद्यालय एवं शिक्षक पुरस्कार समारोह का आयोजन शिक्षा विभाग के प्रोजेक्ट भवन स्थित सभागार में किया गया। कार्यक्रम में राज्य के तीन शिक्षकों को उत्कृष्ट कार्य के लिए मुख्य अतिथि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने सम्मानित किया। इस अवसर पर शिक्षा मंत्री ने कहा है कि राज्य में शिक्षकों की कमी को जल्द दूर किया जाएगा। पचास हजार शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया जल्द शुरू की जाएगी। उन्होंने कहा है कि छब्बीस हजार शिक्षकों के पद थे जो न पहले भरे गए और न उन्हें बढ़ाया गया। हमारी सरकार ने पचास हजार पद सृजित कर शिक्षकों की कमी को दूर करने की दिशा में प्रयास किया है।
Jharkhand में छह दिनों के सियासी घमासान के बाद सभी विधायक घर लौटे। Jharkhand में छह दिनों तक चले सियासी घमासान के बाद सत्तारूढ़ संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन के विधायक सोमवार को अपने अपने घर लौट गए। इससे पहले विधायकों ने विधानसभा के विशेष सत्र में हिस्सा लिया, जहां हेमंत सोरेन सरकार ने विश्वास मत हासिल किया। बता दें, संप्रग ने 30 अगस्त को अपने विधायकों को कांग्रेस शासित छत्तीसगढ़ के एक रिजॉर्ट में भेज दिया था, क्योंकि Jharkhand मुक्ति मोर्चा को यह अंदेशा था कि भारतीय जनता पार्टी राज्य में उसकी सरकार गिराने की कोशिश के तहत झामुमो और सहयोगी दल कांग्रेस के विधायकों को अपने पाले में करने का प्रयास कर सकती है। dumka में मौत मामले में हेमंत सरकार जांच में नहीं कर रही सहयोग, एनसीपीसीआर अध्यक्ष। Jharkhand के dumka में दो नाबालिग लड़कियों की मौत के मामले में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की टीम अपनी जांच पड़ताल कर रही है। इस बीच आयोग के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो ने दावा किया है कि Jharkhand सरकार जांच में अड़चनें पैदा करने की कोशिश कर रही है। प्रियंक कानूनगो ने कहा है कि उन्होंने सरकार को अपने दौरे के बारे में बताया था, लेकिन इस मामलों की जांच के लिए जरूरी इंतजाम नहीं किए गए। बता दें कि dumka में 14 साल की एक आदिवासी लड़की की लाश बीते शुक्रवार को पेड़ से लटकी हुई मिली थी। आरोप यह लग रहे हैं कि शादी का झांसा देकर युवक ने लड़की का यौन उत्पीड़न किया और फिर उसकी हत्या कर दी। गरीबों को मिलने वाले 300 बोरी अनाज बारिश में भीगे, डीसी ने की जांच टीम का गठन। हजारीबाग रोड रेलवे स्टेशन स्थित रैंक पॉइंट में करीब 300 बोरी अनाज के भीगने की बात सामने आई है। अनाज के भीगने की जानकारी मिलने पर गिरिडीह डीसी नमन प्रियेश लकड़ा ने जांच टीम गठित की। टीम में शामिल डीडीसी शशि भूषण मेहरा, डीएसओ गौतम भगत एवं सरिया प्रखंड के एमओ डॉक्टर अनूप कुमार सिंह इस रैंक पॉइंट पर जांच की। मालूम हो कि गत दो दिसंबर को गरीबों को खाद्य सुरक्षा अभियान के तहत मिलने वाले अनाज से लदी एक मालगाड़ी रैक एफसीआई ने हजारीबाग रोड स्टेशन भेजी थी। अनाज की अनलोडिंग के दौरान बारिश होने लगी। रैक पॉइंट की देखरेख और ट्रांसपोर्ट का जिम्मा संभाल रहे संवेदक शैलजा कंपनी ने अनाज सुरक्षित रखने की कोशिश व्यवस्था नहीं की। इसके कारण 300 बोरी अनाज भीग गए। Jharkhand विधानसभा में आक्रामक दिखे हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विश्वास मत के दौरान लगभग 36 मिनट वक्तव्य के दौरान भाजपा को लगातार निशाने पर रखा। उन्होंने कहा कि आज हम जब आज़ादी के 75 साल का जश्न मना रहे हैं, तब देश में झंडा लगाने का एजेंडा फिट किया गया। जीवन में कभी इन लोगों ने तिरंगा झंडा नहीं फहराया, लेकिन देश को बेचने के साथ साथ इन लोगों ने झंडा भी बेचना शुरू कर दिया है। ये देश के लोकतंत्र को बेचने का प्रयास कर रहे हैं। मुख्यमंत्री ने केंद्र पर राज्यों को लड़ाने का आरोप लगाते हुए भी कहा है कि ये लोग गृह युद्ध की स्थिति पैदा करना चाहते हैं। इनके आला कमान कहते थे कि चप्पल पहनने वाला हवाई जहाज पर चलेगा, इन्होंने सड़क पर चलने लायक नहीं छोड़ा, भीख मांगने की स्थिति आ जाती। गरीबों को पेंशन देने का इनके पास पैसा नहीं है। जब हम करते हैं तो कहते हैं कि रेवटी बांटते हैं। इन्होंने पैंसठ लाख करोड़ रुपए का कारपोरेट टैक्स माफ कर दिया, यह रेवटी नहीं है। Jharkhand में तीन शिक्षकों को राज्य स्तरीय पुरस्कार। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने राज्य के शिक्षकों से अपील की है कि वे शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार लाने में अपनी भूमिका को निभाएं। उन्होंने कहा है कि शिक्षक ऐसा कर भी रहे हैं, लेकिन प्रयास यह होना चाहिए कि सरकारी स्कूल निजी स्कूल से भी बेहतर हो। मंत्री सोमवार को धुरवा स्थित शिक्षा विभाग में शिक्षक दिवस पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। मंत्री ने कहा है कि राज्य में शिक्षकों की कमी नहीं रहेगी। पचास हजार सहायक आचार्य के पद सृजित किए गए हैं। शीघ्र ही इन पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। कार्यक्रम में शिक्षा सचिव राजेश शर्मा ने कहा कि शिक्षक विद्यार्थी का अटूट रिश्ता आज टूट हो रहा है। जरूरत बच्चों एवं शिक्षकों के बीच सकारात्मक सामंजस्य स्थापित करने की है। शिक्षा के सुधार में दोनों पक्षों की भागीदारी आवश्यक है। पुरानी पेंशन बहाल होने पर सीएम हेमंत का जताया आभार। Jharkhand में पुरानी पेंशन योजना फिर से बहाल करने पर सीएम हेमंत सोरेन का हर दिन आभार प्रकट किया जा रहा है। सोमवार को विधानसभा के विशेष सत्र के बाद विधानसभा कर्मियों ने सीएम का जोरदार स्वागत और अभिनंदन किया। इससे पूर्व राज्य कर्मियों ने कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवास में सीएम का अभिनंदन किया। रांची में डिजिटल वीक की शुरुआत। Jharkhand डिजिटल वीक के तहत सोमवार को रांची जिले में डिजिटल वीक की शुरुआत की गई। इस मौके पर समाहरणालय परिसर से जिला स्तर पर जागरूकता वाहन रवाना किया गया। अपर समाहर्ता Rajesh Barwar, state head CSC SPV Shambhu Kumar, DIO Shivcharan Banerjee ने हरी झंडी दिखाकर जागरूकता रथ को रवाना किया। रांची जिले के विभिन्न प्रखंडों में जागरूकता वाहन के माध्यम से लोगों को सीएससी के माध्यम से उपलब्ध सेवाओं के बारे में जागरूक किया जाएगा। खूंटी में ट्रिपल मर्डर का खुलासा, पाँच अरेस्ट। खूंटी जिले के अड़की थाना क्षेत्र के कोदेलेबे गांव में हुए ट्रिपल मर्डर केस का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। कोदेलेबे गांव के ग्राम प्रधान बयार सिंह मुंडा, बेटा सिंगा मुंडा उर्फ बुधराम और बहू मानी हरिबिनी का हत्या ग्रामीणों ने मिलकर की थी। हत्या के आरोप में पुलिस ने पाँच आरोपियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए आरोपियों में गांव के ही सिंगराय हरिबिना, चमरा चुटिया पूर्ति, बिरसा हरिबिना, बिकराय हरिबिना और जोबोर चुटिया पूर्ति शामिल हैं। इसमें सिंहराय हरिबिनी मृतक बयार सिंह मुंडा का भतीजा है। सोमवार को एसपी कार्यालय सभागार में एसपी अमन कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसकी जानकारी दी।
कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी को Jharkhand आने की इजाज़त। नगद रुपयों के साथ कोलकाता में पकड़े गए कांग्रेस के तीन विधायक इरफान अंसारी, नमन बिक्सल और राजेश कच्छप को कलकत्ता हाईकोर्ट ने सशर्त Jharkhand आने की इजाज़त दे दी है। अदालत ने कहा है कि अगर सीआईडी की टीम समन जारी कर पूछताछ के लिए बुलाती है तो उन्हें 24 घंटे के भीतर हाजिर होना होगा। मालूम हो कि तीनों विधायक उनचास लाख रुपए के साथ हावड़ा में गिरफ्तार किए गए थे। कांग्रेस ने अपने इन विधायकों के खिलाफ हेमंत सरकार गिराने के लिए खरीद बिक्री का आरोप लगाया था। सिमडेगा में मानव तस्करी पर रोक के लिए खास कदम। Jharkhand के सिमडेगा जिले में मानव तस्करी को जड़ से खत्म करने के लिए पुलिस ने विशेष कदम उठाया है। एसपी सौरभ ने सोमवार को जागरूकता आंदोलन का आगाज किया। पुलिस ने नारा दिया है, आओ मिलकर जागरूकता फैलाए, सिमडेगा को मानव तस्करी मुक्त बनाए। शहर के गांधी मैदान से सोमवार को अहले सुबह SDPO David A Dodrai, DSP headquarter Patras Barwa और सदर थाना प्रभारी इंस्पेक्टर दयानंद कुमार के नेतृत्व में प्रभात फेरी निकाली गई। देश बेचने के साथ साथ झंडा बेचने में लगी है बीजेपी, सीएम Hemant. Jharkhand विधानसभा के विस्तारित सत्र पर सबकी निगाहें टिकी थी। सदन में दिन के करीब एक बजकर दो मिनट पर मत विभाजन की प्रक्रिया शुरू हुई। अगले चार मिनट के अंदर आसन से विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने विश्वास मत के पक्ष में अड़तालीस मत और विरोध में शून्य की घोषणा कर दी। दरअसल बीजेपी के 25, आजसू के दो और निर्दलीय दो विधायक इस दौरान मत विभाजन के विरोध करते हुए सदन से वॉक आउट कर चुके थे। लेकिन इससे पहले सदन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने तेवर में दिखे। बता दें, सदन के अंदर विश्वास मत की जरूरत क्यों से उन्होंने इसकी शुरुआत की। हेमंत सोरेन ने कहा है कि सदन के बाहर और अंदर यूपीए कितना मजबूत है, ये बताना जरूरी है। उन्होंने बीजेपी पर सीधा हमला बोलते हुए कहा कि अब बीजेपी देश बेचने के साथ साथ झंडा बेचने में भी लगी है। उन्होंने वेल में पहुँचे बीजेपी सदस्यों की तरफ इशारा करते हुए कहा है कि जब से 2019 का चुनाव हारे, इन्होंने बैठने में दिक्कत हो रही है। देश में व्यापारियों का कर्ज माफ हो जाता है पर जरूरतमंदों का नहीं। महिलाओं पर बात नहीं करे भाजपा, दीपिका। कांग्रेस विधायक दीपिका पांडे सिंह ने कहा है कि भाजपा महिलाओं के हितों पर बात ही करना छोड़ दे, महिलाएँ तो महँगाई से परेशान हैं। महिलाओं को राजनीति मुद्दा बनाना महँगा पड़ेगा। उन्होंने हालिया रिपोर्ट के आधार पर कहा है कि सबसे अधिक अपराध उत्तर प्रदेश में है और Jharkhand सरकार पर निशाना साधा जा रहा है। भाजपा शासित राज्यों में तो सरकार की नाक के नीचे महिलाओं पर अत्याचार हो रहा है। हमारी सरकार ने तो पुरानी पेंशन योजना को भी लागू करने का काम किया, डेढ़ लाख कर्मियों के हितों की रक्षा की, निर्भया फंड का प्राविधान किया गया था। किसकी सरकार है केंद्र में और क्या वे यह बता सकते हैं? हम सीएम को कहेंगे तो वे सुनेंगे। क्या निशिकांत यही सवाल पीएम से पूछ सकते हैं?
सरजू राय ने बन्ना गुप्ता को कहा, आप भ्रष्ट मंत्री हैं। Jharkhand विधानसभा के विशेष सत्र के दौरान निर्दलीय विधायक सरजू राय ने स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता को भ्रष्ट मंत्री बताया। कहा कि मंत्री अपने भ्रष्ट आचरण का प्रमाण दे रहे हैं, लेकिन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कोई कार्रवाई नहीं कर रहे। सरजू राय के बोलने पर सदन में जोरदार हो हंगामा हुआ। एक बार सरजू राय आवेश में आ गए तो स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता अपनी सीट पर खड़े हो गए। बता दें, बन्ना गुप्ता ने भी सरजू राय के बयान पर आपत्ति जताते हुए इसे सदन की कार्यवाही से हटाने की मांग स्पीकर से की। साथ ही सरजू राय के खिलाफ अवमानना का मुकदमा दर्ज करने का आग्रह किया। बन्ना गुप्ता ने सरजू राय को चुनौती देते हुए कहा है कि वे उनके खिलाफ भ्रष्टाचार के सबूत दे। बाबूलाल गिरगिट से अधिक रंग बदलने वाले सीएम Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सदन में भाजपा पर जमकर प्रहार किया। कहा, ये घमंड में इतने चूर हैं कि इन्हें लगता है कि ये जो चाहें कर देंगे। उन्होंने कहा कि उनकी विधानसभा की सदस्यता रद्द करने को लेकर तरह तरह की बातें हो रही है, लेकिन समरी लाल की सदस्यता क्यों नहीं रद्द होती। सवाल उठाया कि वे आज क्यों सदन में बैठे हैं, दूसरे राज्य में फर्जी सर्टिफिकेट बनाकर विधायक बने हुए हैं, समरी लाल की सदस्यता क्यों नहीं रद्द होती। उन्होंने भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी पर निशाना साधते हुए कहा है कि ये जितने रंग बदलते हैं उतना रंग गिरगिट भी नहीं बदलता। सुदेश महतो पर भी टिप्पणी करते हुए कहा कि ये चाहते हैं कि इनके दोनों हाथ में लड्डू रहे। मुख्यमंत्री ने कहा, वर्ष 2014 से अब तक देखें तो पाएंगे कि राज्य के अलग होने के बाद इन लोगों ने सत्ता में बैठकर राज्य की दुर्गति कर दी है। चतरा में राशि के अभाव में स्कूल में बंद है मध्याह्न भोजन। राशि के अभाव में इटखोरी के कई स्कूलों में मध्याह्न भोजन बंद हो गया है। इन स्कूलों के विद्यार्थियों को भूखे पेट पढ़ाई करना पड़ रहा है। स्कूल प्रबंधन समिति पर किराना दुकान व सब्जी विक्रेताओं का काफ़ी अधिक राशि बकाया हो गया है, जिससे दुकानदारों ने उधार सामग्री देना बंद कर दिया है। प्रखंड के सालवे एनपीएस उर्दू मध्य विद्यालय, खड़ौनी उर्दू मध्य विद्यालय, परसौनी समेत कई स्कूल हैं। सालवे स्कूल की प्रधानाध्यापिका अनीता कुमारी ने कहा है कि नगद राशि के अभाव में एक सितंबर से एमडीएम बंद है। आदिवासी को राष्ट्रपति बनाकर आदिवासी मुख्यमंत्री को सत्ता से बेदखल करना चाहती है भाजपा। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विधानसभा के एक दिन के विशेष सत्र में भारतीय जनता पार्टी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने भाजपा को आदिवासी, दलित, गरीब विरोधी बताया। कहा कि इनके मुख में राम राम और बगल में छुरी होती है, इन्हें लूट कर खाने की आदत रही है। ये सामंतवादी और मनुवादी लोग हैं, जिनकी वजह से आज तक कोई आदिवासी दलित आगे नहीं आ पाया। उन्होंने कहा है कि ये लोग आदिवासी महिला को राष्ट्रपति बनाकर आदिवासी मुख्यमंत्री की सत्ता छीनने का प्रयास कर रहे हैं। धन्यवाद।